Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम बेसिक Quantum mechanics की एक प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे और प्रॉब्लम है अपने पास कि अपने को वन Dimension harmonic oscillator की ground state energy निकालनी with the help of uncertainty principle. ठीक है, और ये जो टॉपिक है वो बेसिकली एग्जाम में दो टाइप से पूछा जा सकता है। एक तो वो डायरेक्टली बोल देगा कि ground state energy निकालो वन Dimension harmonic oscillator की अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की हेल्प से, या फिर वो बोल देगा कि अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की एप्लीकेशन लिखो। ठीक है, तो दो टाइप से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो ground state energy है harmonic oscillator की क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी प्लस पोटेंशियल एनर्जी होगी। क्वांटम में डील कर रहे हैं तो क्वांटम में काइनेटिक एनर्जी ऑपरेटर और पोटेंशियल एनर्जी ऑपरेटर। अब काइनेटिक एनर्जी क्या होती है अपने पास, P square by two M, और पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है अपने पास, हाफ के एक्स स्क्वायर। के की वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी तो ये काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू, ये अपने पास है पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू। पोटेंशियल एनर्जी की one by two M omega square x square. ठीक है, दोनों को ऐड किया तो अपने पास टोटल एनर्जी आ जाएगी। अब अगर हम बात करें मिनिमम एनर्जी की, तो मिनिमम एनर्जी के लिए अपने पास ये जो एनर्जी है इसको हम किस टाइप से लिख देंगे, एनर्जी तो यही रहेगी अपने पास, पर मिनिमम के लिए हम क्या ले लेंगे, यहाँ पे ये जो मोमेंटम है मोमेंटम के अंदर अनसर्टेनिटी ले लेंगे, डेल पी एक्स ले लेंगे, और जो पोजीशन है उसके अंदर उसको क्या ले लेंगे, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे डेल्टा पी एक्स ले लेंगे। ठीक है, अब हम यूज करेंगे अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का। अब अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का यूज करके हम यहाँ से ये जो डेल पी एक्स है इसकी वैल्यू निकालेंगे। डेल पी एक्स बोले तो अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम और डेल एक्स बोले तो अनसर्टेनिटी इन पोजीशन। ठीक है, तो अगला टास्क अपना ये है कि अपने को डेल एक्स की वैल्यू निकालनी है और डेल पी एक्स की वैल्यू निकालनी है। दोनों वैल्यू अपने को इस इक्वेशन के अंदर पुट करनी है। पुट करने के बाद अपने पास जो harmonic oscillator है, वन Dimension harmonic oscillator, उसकी ground state energy अपने को मिल जाएगी। ठीक है, तो अब हमने यूज किया अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल का। अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होता है अपने पास, del x dot del P x greater than equal to, या फिर अप्रोक्सीमेट इक्वल हमने ले लिया यहाँ पे h h cut by two pi. H cut यहाँ पे प्लैंक्स कांस्टेंट की रिड्यूस फॉर्म है। ठीक है, यहाँ से मैंने क्या किया, डेल पी एक्स की वैल्यू निकाल ली, एक्स को उठा के उधर लेके गया तो ये क्या आ गया, h cut by two delta x. ठीक है, अब ये पी एक्स की वैल्यू तो अपने को यहाँ से मिल गई। अब ये जो पी एक्स की वैल्यू निकाली है हमने, वो पी एक्स की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर वन के अंदर। ठीक है, तो अपने आ, हमने ये जो नेक्स्ट किया है उसमें यही किया है, अगली इक्वेशन में ये जो डेल पी एक्स की वैल्यू है वो इक्वेशन नंबर वन के अंदर यहाँ पे पुट करके लिख दी। ठीक है, अब अपना अगला जो टास्क है उसके अंदर क्या करना अपने को, ये जो डेल पी एक्स है, डेल पी एक्स की वैल्यू अपने को निकालनी है। अब डेल पी एक्स की वैल्यू के लिए हमने क्या किया, ये जो अपने पास एनर्जी है, ये जो एनर्जी है इसका डेल्टा एक्स के रिस्पेक्ट में हमने इसका डिफरेंशिएशन किया। डेल्टा एक्स के रिस्पेक्ट में हम इसका जब डेरिवेटिव करेंगे तो अपने को यहाँ से डेल पी एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। तो फॉर मिनिमम एनर्जी के लिए हमने यहाँ पे क्या किया, डी ई मिनिमम, ठीक है, जो मिनिमम एनर्जी है उसका डेरिवेटिव किया किसके रिस्पेक्ट में, डेल पी एक्स के रिस्पेक्ट में। तो इसका डेरिवेटिव करेंगे तो क्या जाएगा, h cut square by eight m, तो अपने पास कांस्टेंट टर्म है, इस डेल एक्स स्क्वायर को मैं ऊपर लेके जाऊंगा तो पावर माइनस हो जाएगी। अब इसका डेरिवेटिव करूंगा तो डेरिवेटिव में पावर क्या आती है, आगे आती है, तो ये आ जाएगा माइनस टू, तो आगे आ जाएगा, इसके अंदर एक पावर क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, एक्स की पावर थ्री हो जाएगा। तो ये अपने पास क्या आएगा, इसका डेरिवेटिव ये आ जाएगा minus two h cut square eight और ये एम एज इट इज और डेल्टा एक्स की पावर कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। ऊपर पावर माइनस में रहेगी, नीचे लेके आऊँगा तो प्लस में हो जाएगी। सिमिलर यहाँ पे ये टू आगे आ जाएगा और इसमें से एक पावर माइनस हो जाएगी। तो आगे हमने इसका डेरिवेटिव करके यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये टू आगे आ जाएगा, नीचे एक्स की पावर थ्री हो जाएगी, यहाँ पे जो स्क्वायर था वो स्क्वायर में आगे लेके आया, उस पावर में से एक माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब हमने नेक्स्ट में क्या किया है, ये वाली जो टर्म है, आ, इस टू से ये टू मैं कैंसिल कर देता हूँ, इस टू से ये मैं एट कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। अब ये वाली जो टर्म है इसको उठा के इक्वल टू के साइड से उस तरफ लेके जाऊंगा तो अब ये वाली टर्म लेके जाने की बजाय ये माइनस वाली टर्म है इसको उस तरफ लेके जाएंगे तो प्लस की हो जाएगी, तो अपने पास ये वाली इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। अब अपने को क्या चाहिए, डेल एक्स की वैल्यू चाहिए अपने को, ठीक है। तो ये जो डेल्टा डेल्टा एक्स क्यूब है इसको उठा के उस तरफ लेके चला जाता हूँ और ये वाली टर्म उठा के इस तरफ लेके आ जाऊंगा, ठीक है। तो अपने को क्या मिल जाएगा, यहाँ से ये वाली वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। अब अपने को किसकी वैल्यू चाहिए थी, अपने को वैल्यू चाहिए थी किसकी, डेल्टा एक्स स्क्वायर की, ठीक है। तो यहाँ से क्या किया, आ, ये स्क्वायर, ये जो पावर फोर है इसका स्क्वायर उस तरफ लेके जाऊंगा तो ये क्या हो जाएगा, अपने पास डेल्टा एक्स स्क्वायर की वैल्यू अपने को ये वाली मिल जाएगी। अब ये जो इक्वेशन नंबर बी है, इस इक्वेशन नंबर बी को मैं कहाँ पे पुट करूंगा, अपने पास जो इक्वेशन नंबर टू हमने निकाली थी, ये वाली इक्वेशन नंबर टू के अंदर हम यहाँ पे ये जो डेल्टा एक्स है इस डेल्टा एक्स स्क्वायर की वैल्यू को पुट कर देंगे। और इक्वेशन नंबर टू हमने यहाँ पे ये लिख रखी है, ठीक है। तो अब ये जो डेल एक्स स्क्वायर है ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो अब हमने नेक्स्ट इक्वेशन में ये एज इट इज, बाकी टर्म तो एज इट इज रखी, डेल एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है। पुट करने के बाद अब जो टर्म यहाँ पे कैंसिल हो रही है, अब यहाँ पे भी del x square h cut square by eight m h cut square by eight m हमने यहाँ पे एज इट इज रखा, डेल एक्स स्क्वायर की ये वाली वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी, ठीक है। Plus one by two as it is, m as it is, omega as it is और डेल एक्स स्क्वायर की वैल्यू हमने फिर से यहाँ पे रख दी। अब जो टर्म कैंसिल हो रही है उसको कैंसिल कर देते हैं, ये एच कट से एक एच कट कैंसिल हो जाएगा, एक एम से एक एम एन कैंसिल हो जाएगा, टू से ये एट कैंसिल हो जाएगा। सिमिलर यहाँ पे जो टर्म कैंसिल हो रही है, एक एम से एक एम, एक ओमेगा से एक ओमेगा हमने यहाँ पे कैंसिल कर दिया। अब जो बची हुई टर्म है, बची हुई टर्म यहाँ से क्या बचा, वन बाई फोर बचा, यहाँ पे एच कट बचा और ओमेगा बचा। सिमिलर यहाँ पे भी यही टर्म बची, दोनों को मैं ऐड करूंगा। ऐड करने के बाद अपने पास क्या आ जाएगा, one by two h cut omega. और ये अपने पास ये जो एनर्जी की वैल्यू आई है ये किसके लिए है, ground state energy है किसकी, वन Dimension harmonic oscillator की, ठीक है। तो ये बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है, ज़्यादा नहीं, फोर या सिक्स मार्क्स के अंदर आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर इसमें से आपको कोई बात समझ ना आई हो तो आप कमेंट करके या मैसेज करके पूछ सकते हैं। Thank you.